देश के मुख्यमंत्री विश्णिदेव साय मुख्यमंत्री बनने के बाद आज पहली बार दुर्ग पहुंचे जहां उनका इस्थानी जनपती निधियों ने भवी स्वागत किया सभा को संभुषित करते हैं मुख्यमंत्री विश्णिदेव साय ने कहा कि हमारी सरकार बने आज 24 से 25 दिन हो गए हैं लेकिन मात्र इतने ही दिनों में हमने कई बड़े-बड़े कारियों को संपन किया है हमने मोधी की गारंटी में 36 गड़ की जनता से जो वादा किया है उसे पूरा किया है पेसी घोटाले की बात रखते हुए सीम साय ने कहा कि हमने पेसी घोटाले की जाच सीवियाई को सौपी है इसमें जिसने भी घोटाला किया है उसमें से कोई भी नहीं बचेगा हमने मोदी की गारंटी में जो भी वादे के हैं वो पांस साल में पूरे होंगे को देखकर खुद अपना काफिला रुक वाया और सहज भाव से सभी का अभिवादन स्युकार किया इस दोरार महा मौझूद पारशाद अजीद वैदने पिछली कांगरेस सरकार द्वारा जाती पमानपत्र नहीं बनाए जाने का वीरोज जताते हुए इस नए मुख्य मंत्र से जाती पमानपत्र बन जाने की उम्मिद जताई इस सम्मन्द में उन्होंने अपनी प्रतिकिया भी दी करेंगे हमारे समाज के लिए एक नई करें जादी पमानपत्र बिलकुल बनाएंगे इस समाच के यह आई हुए है अपने मेरे अड़िकशिक निजाज़ लान गे और मेरे पूरे समाज के सभी लोगों को ज्यादी पर मार्म भास ने इसे जै वारत में